भाई बहुत बहुत सॉरी, आप लोगों को मैंने वीडियो बना नहीं पाया क्योंकि हम लोग ऑलरेडी लेट हो चुके हैं बैंकॉक के लिए, तो लाइन में लगे हैं इस समय। अब कोशिश करूंगा थोड़ा और जानकारी देने के लिए, लेकिन अभी इस समय बहुत घाई घाई में है।
तो दोस्तों, आपने जो टाइटल देखा है कि मुझे एक फ़िल्म के लिए बैंकॉक भेजा गया है और मैं बैंकॉक आ चुका हूं। और ये देखिए मेरा होटल का कमरा है जहां पर मैं बैठा हूं। और सबसे पहले आपको बता दूं कि आज के वीडियो में आपको क्या-क्या सवालों के जवाब मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, कैसे कोई प्रोडक्शन हाउस आपको किसी दूसरे जो है देश में भेजता है, उसकी मंशा क्या होती है और आप में क्या काबिलियत होनी चाहिए कि आपको कोई भारत से किसी दूसरे देश में भेजेगा, क्या है वो फिल्म फिल्म शूटिंग के लिए होगा या कोई दूसरा काम के लिए, तो कैसे आप फिल्म लाइन में रहकर विदेश में जा सकते हैं, ये कैसे कैसे अपॉर्चुनिटी मिलती है, इसके बारे में बताऊंगा। जानकारी के साथ साथ मैं एक छोटा सा ब्लॉगिंग भी कर रहा हूं आप लोगों के लिए कि कैसे मुंबई एयरपोर्ट से लेकर बैंकॉक एयरपोर्ट तक मैं पहुंचा हूं, रास्ते में क्या क्या घटनाएं हुई हैं उस चीज़ को दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। इसमें मेरा मतलब इतना है कि मैंने इससे पहले कोई वीडियो बनाई नहीं थी, मतलब ट्रैवलिंग वाला, ब्लॉगिंग वाला, लेकिन मैं भी जब सोचता हूँ कि यार मैं बैंकॉक गया था, कैसे ये इन चीज़ों को देखा था, उन चीज़ों को देखा था, तो उनको याद रखना बड़ा मुश्किल होता है और इसीलिए मैं मिस भी करता हूँ उन चीज़ों को। तो मैंने सोचा यार एक, एक ब्लॉगिंग करते हुए उन चीज़ों को शूट करेंगे तो जब मेरा मन करेगा कि यार बैंकॉक में कैसे घूमा था, चलो एक बार देख लेता हूँ, तो मैं मेरा लालच है कि मैं उस वीडियो को प्ले करके उस चीज़ों को देखूँगा। इसीलिए मैंने ब्लॉगिंग के इसके अंदर वो वीडियो को भी कैप्चर किया ताकि मैं दोबारा से इन चीज़ों को देख पाऊँ और साथ साथ आपको नॉलेज भी दे पाऊँ। तो दोस्तों बताना मुझे कमेंट में कि यार मैंने सही किया या गलत किया, क्योंकि कई बार ऐसा लगता है कि जो आप ऑडियंस है उनको लगता है कि यार बंदा नॉलेज कम और अपनी चीज़ें ज़्यादा। भाई स्वार्थ तो होता ही है, मेरा भी स्वार्थ है, मैं वीडियो शूट करूँगा तो उसे कचरे के डब्बे में नहीं फेंकूंगा, क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लगता है कि कोई फुटेज जो है इतनी मेहनत से हम निकालते हैं, अब कोई यहाँ आएगा और शूट करेगा और उसे नहीं डालेगा। तो मैं इन दोनों के चक्कर में मेरे पास नॉलेज और मेरा फुटेज ये दोनों डालता हूँ ताकि मैं खुद भी वीडियो तो कभी देखूँगा और जब देखूंगा तो मुझे भी तो वो चीज़ें याद आएंगी, हाँ मैं बैंकॉक गया था या मैं थाईलैंड गया था। तो इसीलिए सॉरी यार वीडियो लंबा हो रहा है, लेकिन है तो दोस्तों इसीलिए ये वीडियो मैंने डाला है, तो प्लीज़ मुझे बताइएगा मैंने गलत किया या सही किया है। तो चलिए सबसे पहले आपको मैं जानकारी दे देता हूँ कि दोस्तों आप जो भी काम करते हैं जो भी काम करते हैं, चाहे वो आप फिल्म लाइन में करीबन छब्बीस सत्ताईस तरह के अलग अलग काम होते हैं, उसमें से कोई भी काम आप चुनते हैं और आप में वो काबिलियत है, आप वो हुनर जानते हैं, उस काम को जानते हैं, चाहे वो आप मेकअप का हो, साउंड का हो, कैमरे का हो, चाहे डायरेक्शन का हो, चाहे प्रोडक्शन का हो, चाहे स्पॉट बॉय का हो, जितनी चीज़ें भी आप जानते हैं, जितना भी आप काम उसमें कोई भी काम आप करते हैं तो आपको आप उसी एक ही एक ही काम, एक बंदा एक ही काम कर सकता है, दो डिपार्टमेंट लेके नहीं चल सकता। कई लोग ऐसे सवाल पूछते हैं हमें, हम कुछ भी कर सकते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। आपको इन पच्चीस छब्बीस जो डिपार्टमेंट है या यूनियन है उनमें से कोई एक ही काम चुनना होता है और वो आप चुनते हैं तो उसके बाद आप उसमें इतने माहिर हो जाते हैं कि आपको लोग जो है हायर करेंगे, यानी आपको वो बुलाएंगे अपने पास कि भाई आप में ये हुनर है, ये टैलेंट है, तो आप हमारे पास आइए। तो होता क्या है कि मुंबई में जब आप इस काम को करते हैं और बड़ी खूबी के साथ, बड़ी ईमानदारी के साथ करते हैं, तो ये पक्का हो जाता है लोगों की नज़र में, जो प्रोडक्शन हाउस है उसमें उसके नज़र में आ जाता है कि ये बंदे को अगर हम बाहर गांव लेके जाते हैं, जैसे भी कोई आउटडोर लेके जाते हैं, तो ईमानदारी से काम करेगा। अब आउटडोर में क्या होता है और इंडोर में क्या है? इंडोर में चीज़ें बड़ी सरल होती हैं, बहुत जल्दी से आज चीज़ें मिल जाती हैं, आप आसानी से काम कर लेते हैं। उन उन प्रोडक्शन हाउस को भी लगता है कि भैया जो चीज़ अगर नहीं कर पाएगा मैं किसी दूसरे टेक्नीशियन को लाके उस काम को कर लूँगा। लेकिन आउटडोर में क्या होता है कि आउटडोर के लिए ऐसे बंदे लाने पड़ते हैं जो एक से ज़्यादा काम को कैब मतलब कर सकते हैं। मतलब अगर उनके टेक्नीशियन में, उन्हीं के लाइन में, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप सिंगर है गाना गाएंगे तो आप इधर म्यूज़िक भी बजा लेंगे, ऐसा नहीं है। मतलब कि मैनेजेबल कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, थोड़ा सा उनमें सहनशीलता होगी। कभी कभी क्या होता है कि भारत से बाहर जाते हैं तो हमें बहुत सारी प्रॉब्लम होती है, जैसे खाने की प्रॉब्लम हो जाती है, लैंग्वेज की प्रॉब्लम हो जाती है, ट्रैवलिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, रहने की भी व्यवस्था भी नहीं हो पाती है। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उसके लिए प्रोडक्शन हाउस सोचता है कि भाई ऐसे बंदे आने चाहिए जो चीज़ों को समझे और वो आसानी से यहाँ जो है रह सके, तो हमें ज़्यादा तकलीफ़ ना दे। और साथ साथ में हार्ड वर्क भी होता है, बहुत सारे काम बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये विदेश में क्या होता है, कभी ठंड, किसी देश में ज़्यादा ठंड होती है तो उनका उस तरह से जल्दी जल्दी काम निपटाना होता है, समय कम होता है। गर्मी ज़्यादा हो गई तो वहाँ पे भी समय से काम ख़त्म होना चाहिए। तो ऐसी बहुत सारी परिस्थितियाँ आती हैं जिनमें एक अच्छा जो होता है कि एक अच्छा जो टेक्नीशियन होता है वो समझता है, और वो समझता है जब बात को तो उसके साथ में उसका अंडरस्टैंडिंग हो जाता है, तो उसको कहते हैं भैया आप हमारे साथ विदेश चल सकते हो क्या, ऐसे ऐसे होता है। क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा होता है कि रामा यादव भाई, रामा जी आप चलोगे क्या, क्योंकि वहाँ पे इस तरह से प्रॉब्लम है। तो कई बार तो मुझे बुलाया भी गया। इससे पहले मैं मैं आपको मैं वीडियो डालूंगा, आ, मैंने पाँच छः बार मैं लंदन भी जा चुका हूँ एक फ़िल्म के लिए। और ख़ासकर एक बात बताऊँ, भोजपुरी फिल्म के लिए मैंने तीन बार लंदन जा चुका हूँ, आपको बता दूँ। <laughs> वो वीडियो आएगी, जल्दी आएगी, यकीन नहीं हो रहा है, वो आएगी, मैं दूंगा। मैंने फ़ोटोग्राफ्स है मेरे उस समय के। तो इस तरह से एक अंडरस्टैंडिंग हो जाती है तो वो लोग बुलाते हैं आपको। हालांकि बुलाने का मतलब ये नहीं होता है कि मैं जो बैंकॉक के लोग हैं वो बुलाए, नहीं, ऐसा नहीं होता। जब इंडिया की जो कोई टीम होती है वो यहाँ शूट करने के लिए आती है तो आपको बोलती है भाई ये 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 लोग वहाँ पे जाएंगे शूट करने के लिए। तो इसके लिए आपको करना क्या है, ईमानदारी से अपना काम करना है और अपने काम में ऐसा हुनर रखना है कि जो भी प्रोडक्शन के लोग होंगे उनको यकीन होना चाहिए कि आप ये काम कर सकते हैं, चाहे भारत में नहीं बाहर भी इतनी ईमानदारी से करेंगे। जैसे कि मैं ईमानदारी से अपना काम करता हूँ इसलिए लोग मुझे पसंद करते हैं। इसलिए इसके पहले मुझे याद है जहाँ तक ठीक दस महीना पहले भी मैं एक बार बैंकॉक आया था, आप लोगों को वो वीडियो ज़्यादा दिखा नहीं पाया था क्योंकि उस समय आ, मुझे मैं सोचा था कि यार ये शूटिंग वाली वीडियो डालूं कि आप लोगों को वो ब्लॉग करके दिखाऊं, लेकिन इस बार मैं ब्लॉग के साथ दिखा रहा हूं। और जितनी वीडियो आप जो चलते हुए देख रहे हैं, मस्ती मजाक ये सब सब चल रहा है और मैं बनाऊंगा। अच्छा, एक ये इस वीडियो को ख़त्म करने के पहले बता दूं कि भैया इसका ब्लॉग करूँ क्या, जैसे कि मतलब अभी मैं अगले दिन अगर मैं जा रहा हूँ घूमने के लिए तो वो वीडियो डालूँ कि नहीं डालूँ, बता देना प्लीज़ कमेंट में। देखो ज़्यादा टाइम नहीं जाएगा आपका, बस हाँ या ना बोल दीजिएगा और बता दीजिएगा कि मैं बैंकॉक में रह के वो ब्लॉगिंग करूँ क्या, जिसमें क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, क्या क्या हो मतलब यहाँ पे मेरे साथ हुआ है या शूटिंग कर रहा हूँ, ऐसा कुछ ब्लॉग टाइप। क्योंकि आप हर बार तो वो नॉलेज देता है, नॉलेज वाली वीडियो आएगी, मैं अपलोड जरूर करूँगा यहाँ से, क्योंकि थोड़ा सा जिससे पूछना है, जिसकी वीडियो उससे पूछ लूँ कि भैया कंफर्टेबल है तो मैं डालूँ, तो वो वीडियो ज़रूर आएगी। लेकिन ये जो ब्लॉग करूँ कि नहीं करूँ ये आपके ऊपर है। अगर आपके सपोर्ट मिला, लाइक मिला तो मैं ज़रूर ब्लॉगिंग करके वीडियो डालूँगा। आप भी मज़े ले रहे हैं, हम भी मज़े लेंगे, कभी वीडियो देखेंगे, है ना।
तो भाई फाइनली मैं बैंकॉक आ चुका हूँ और आगे की वीडियो आपको दिखाऊंगा। मेरी गाड़ी कुछ देर में आ जाएगी और हम लोग फिर जो है होटल चले जाएंगे। तो कुछ इस तरह का नज़ारा है बैंकॉक के एयरपोर्ट का। बहुत ही खूबसूरत एयरपोर्ट है और विदेश का एयरपोर्ट है तो थोड़ा खूबसूरत लगेगा ही ना। तो देखिए, दिखाता हूँ आपको एयरपोर्ट। भाई अभी हमें गाड़ी मिल चुकी है, हमारे ड्राइवर साहब ये रहे और हम लोग अपने होटल की तरफ जा, जा रहे हैं। थोड़ा सा आपको नज़ारा दिखा सकते हैं उस साइड का।
फाइनली हम लोग आ चुके हैं अपने कमरे में और ये है बैंकॉक का जो रूम दिया गया है और ये हमारे लिए ये पूरा कमरा काफ़ी खूबसूरत है, बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। आ, और ये सब टीवी वगैरह है, यहाँ पर चार्जिंग हमारा पोर्ट है, हमारा लगेज भी आ चुका है और मतलब एक अच्छे होटल जैसे सुविधा सारी चीज़ दी हुई है। आपको चाय वगैरह पीना हो तो आप यहाँ पे पी सकते हैं। अच्छे से बेड भी अच्छा दिया हुआ है ताकि आप आराम से सो सकते हैं। और ये पोर्शन जो है बाथरूम का है। <laughs> बहुत ही जितना बड़ा कमरा है ये वाला उतना बड़ा ही कमरा यहाँ पे दिया है और अच्छी सुविधा है। एसी वगैरह जो है यहाँ पे अच्छे से दी है, मतलब ठीक ठाक है कमरा। कोई इतना जैसे मुंबई के अगर आप अच्छे होटल में जाएंगे तो यहाँ का तो ये नॉर्मल होटल में भी अच्छी सुविधाएं देते हैं।
तो चलिए आज का वीडियो बस यहीं तक था। आ, मिलते हैं कुछ अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुझे रामा यादव को दीजिए इजाज़त। लेकिन जाने से पहले कहूँगा लाइक देख जाइए यार, वो बटन दबा दीजिए लाइक का। अब अब रोने का मत बोलना यार कि मैं रो के कहूँ, नहीं यार, लाइक का बटन दबा दीजिएगा। और जो नए देख रहे हैं उनसे कहूँगा चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई, नहीं तो रामा यादव की वीडियो को ढूंढने में टाइम लग जाएगा और पता नहीं कौन सी वीडियो आपकी किस्मत को चमका दे। तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में।